भी सकता है कि बॉलीवुड के He-Man Dharmendra किसी से डर सकते हैं, मगर ये सच है कि वो Sanjeev Kumar से डरते थे और इसकी वजह थी Hema Malini. दरअसल Dharmendra शुरू से ही Hema Malini के साथ शादी करना चाहते थे, लेकिन वो पहले से शादीशुदा थे। इस कारण हेमा के पिता वी Chakravorty को ये रिश्ता मंजूर नहीं था। उधर एक्टर Jitendra और Sanjeev Kumar भी Hema Malini के साथ शादी की चाह रखने वालों में शामिल थे। एक बार तो Jitendra हेमा की शादी की सारी तैयारियां भी हो चुकी थीं, पर ऐन वक्त पर Dharmendra वहां Jitendra की मंगेतर Shobha को लेकर पहुंच गए और ये शादी टल गई। खैर, बाद में Jitendra तो Shobha से शादी करके Dharmendra के रास्ते से हट गए, लेकिन Sanjeev Kumar अभी भी मैदान में थे। इसी कारण Dharmendra हमेशा ये कोशिश करते थे कि संजीव हेमा किसी भी फिल्म में साथ ना आए, बल्कि इसी के चलते वह संजीव हेमा की फिल्म Sita Aur Gita में साधारण सा रोल करने को तैयार हो गए थे। इतना ही नहीं, Sholay में Dharmendra पहले Thakur का रोल करने की जिद पर अड़े थे, पर जब डायरेक्टर रमेश सिप्पी ने कहा कि ऐसे में वो बसंती यानी Hema Malini के प्रेमी वीरू का रोल Sanjeev Kumar को दे देंगे, तो Dharmendra ने उसी वक्त Thakur वाले रोल की जिद छोड़ दी थी। इसके अलावा भी कई ऐसी घटनाएं हैं जहां वो Hema Malini को Sanjeev Kumar से दूर रखने की कोशिश करते नजर आए हैं। खैर, पिता के मौत के बाद उन्नीस में हेमा ने मां जया Chakravorty की मर्जी के खिलाफ जाकर Dharmendra के साथ विवाह कर लिया था और आज दोनों खुशहाल जिंदगी जी रहे हैं। ये तो आप जानते ही हैं। दोस्तों, हमारी ये पेशकश आपको पसंद आई हो तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।